Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम आपके साथ आंवले के जूस की रेसिपी शेयर करेंगे। चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये हमने आंवले लिए हैं। आंवलों को अच्छे से धोकर हमने साफ़ कर लिया है। जो आंवले ख़राब हैं आप उनको कट करके निकाल दीजिए। ये देखिए, इस तरह से हम जो ख़राब है उस पार्ट को हम इस तरह से निकाल देते हैं। और आंवलों को ग्रेट कर लेंगे। आप घर पर अगर आंवले का जूस बनाकर तैयार करेंगे तो एक तो आपका ये जूस प्योर होगा और दूसरा आप इसे लंबे समय तक स्टोर करके फ्रिज में रख भी सकते हैं। छः महीने तक आंवले का जूस आपका बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। ये देखिए, इसी तरह से सारे आंवलों को आप ग्रेट कर लीजिए। अब एक हम बाउल लेंगे, उस पर एक स्टेनर रखेंगे और जो ग्रेट किया हुआ आंवला है उसको हम स्टेनर में डालेंगे और चम्मच से दबाते हुए इसका जूस निकाल लेंगे। ये देखिए, बहुत ही आसानी से इसका जूस निकल जाता है। आंवले में विटामिन सी पाया जाता है। आप दो चम्मच आंवले का जूस अगर डेली खाली पेट लेंगे तो ये आपको वेट लॉस में भी बहुत हेल्प करेगा। ये देखिए, सारे आंवले का जूस हमने निकाल लिया है। अब आप इसे एक सूखे जार में भरकर फ्रिज में रख सकते हैं। ये छः महीने तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और जब भी आप चाहें दो चम्मच आप सुबह खाली पेट जूस को लें। और जो ये आंवले का जूस निकालने के बाद बच गया है, इसको आप सुखाकर आंवले का पाउडर तैयार कर सकते हैं। कैसी लगी आपको ये रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.